हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब। तो आज हम बनाएंगे आलू और सूजी की बहुत ही टेस्टी खास्ते मसालेदार पूड़ी। लंच, डिनर या ब्रेकफास्ट में बनाइए या बच्चों के टिफ़िन के लिए दीजिए। बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम एक बर्तन ले लेंगे और उसमें डालेंगे एक कप सूजी। एक कप सूजी में हम एक कप गर्म पानी ऐड करेंगे। सेम कप के मेजर से ही हम इसे गर्म पानी करके इसमें ऐड करेंगे। अब इसे बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे, जिससे पानी में सूजी बहुत अच्छे से फूल जाए। तो बस इसे मिक्स करने के बाद पाँच मिनट के लिए इसे रख दें। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के बॉईल किए हुए आलू। इसे मैंने अच्छे से मैश करके कद्दूकश करके ले लिया है। अब इसमें कुछ मसाला ऐड करेंगे। तो आधा चम्मच ज़ीरा, आधा चम्मच अजवाइन और साथ में यहाँ पे सोया मेथी जो है वो ड्राई वो डाल दें। आधा चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, साथ में हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और हरा फ्रेश धनिया अगर आपके पास है तो वो काट के आप इसमें डाल दें। और साथ में यहाँ पे अब हम ऐड करेंगे एक कप गेहूं का आटा। और एक कप गेहूं आटा डालने के बाद बहुत अच्छे से हम इसे मिक्स कर
थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इसके एक डो तैयार कर लेंगे।
अब इनको बहुत अच्छे से मिक्स करने के बाद हम एक इस, इसका एक अच्छा सा आटा का डो तैयार कर लेंगे। आप हल्का पानी देके आप इसे बहुत अच्छे से गूंद लें। तो ये देखिए ये गुना चुका है। तो चलिए अब इसे बेल लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोटे-छोटे लोइयाँ बना ली थी। तो अब हम इसमें हल्का सा गेहूं का आटा डालकर इसे हम बेल लेंगे। तो आपको इसे बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हल्का मोटा ही आप इसे बेलिएगा। तो यहाँ पे मैंने सारे पूड़िया को बेल के तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। फ्लेम को हाई रखेंगे और तेल बहुत अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी आपकी पूड़ियाँ फूलेंगी। तो बस अलट पलट करके आपको इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी और फूली फूली पूड़ियाँ बनके एकदम तैयार है। बहुत ही आराम से आपकी पूड़ियाँ फूल जाएगी। तो बस इसी तरह मैंने सारी पूड़ियाँ को फ्राई कर लिया है। आप एक साथ दो या तीन भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर हमारी जो पूड़ियाँ हैं वो बन के तैयार है। तो ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिए। कभी कोई मेहमान आए, गेस्ट आए, बच्चों के टिफ़िन में भी आप इसे दे सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। तो रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, कमेंट्स करिएगा। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए। मिलती है एक नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.